नमस्कार दोस्तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बर्फी के नई रेस्पी आज हम अंगूर से बर्फी बनाएंगे गर्मियों का दिना गया है अंगूर भर भर के मिल रहे हैं तो आज हम अंगूर से बर्फी बनाएंगे अंगूर की वर्फी बहुत जल्दी बन कर त्यार हो जाता है और इसे बनाने में हमें ज्यादा चीजों की जरुद भी नहीं परती ये खाने में बहुत ज्यादा टेश्टी लगता है इस बरफी का स्वाद जेली की तरह लगता है बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं तो चली बनाना शुरू करते हैं इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हम अंगूर लेंगे अंगूर को मैंने अच्छी तरह दू लिया है और इसका डंठा लटा दिया है अंगूर का हमें जूस निकाला है इसके लिए मैंने अंगूर को ग्राइंडर जार में डाला है अंगूर ज्यादा है इसलिए हम द ऊसा पानी डाल कर भी ग्राइंड कर सकते हैं अब इससे हम झान लेंगे था व झान लेंगे मैंने एक बावल में चलनी रखा है इसमें फिशर मी item युड डालेंगे और इसे अच्छी तरह प्लें उसके छान लेगे धाल काण देख सकते हैं छलनी में कतने सारे छिल डाल एक ह अब देख सकते हैं यहां अंगूर का जूस निकल गया है अब जूस को हम नाप लेते हैं मैंने चोटा सा कटोरी लिया इससे हम जूस को नाप लेंगे आपके पास जो भी हो कटोरी हो कप हो या गिलास हो उससे नाप सकते हैं जूस को मैंने नाप लिया यह देर कप के करीब है आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा पानी भी मिक्स कर सकते हैं मैंने यार सेम कप से आधा कप कॉन फुलोर लिया है कॉन फुलोर को जूस के अंदर डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसमें कोई लम्स नहीं होने चाहिए मैंने एक छोटा सफ लेट लिया है जिसमें हम बड़फी को जमाएंगे आपके पास कोई भी केक टीन हो या ट्रे हो आप ले सकते हैं इसे हम गीज या अच्छी तरह ग्रिस कर लेते हैं ग्रिस करने के बाद इसमें कटी हो ड्राफ रूट्स डाल देते हैं मैंने थोरा सा चेरी को छोटे-छोटे टुकरू में काटके डाल दिया है मैंने गेज पर एक पेन रखा है पेन में हम एक कप चीनी डालेंगे यह वही कप है जिससे मैंने अंगूर के जूस को ना पा था इसी से हम हाप कप पानी डालेंगे हमें एक तार की चासनी त्यार करनी है अभी मैंने गेज के फिलम को हाय कर दिया है जिसे चीनी जल्दी से घूल जाए अब हम लगातार चलाते हुए चीनी को मेल्ड करेंगे यहाँ चीनी पानी घूल गया है फिलम को मैंने लो कर दिया है अब थोरी देर और पका लेते हैं थोरी देर पकाने के बाद prose Pasani को चेक कर लेते हैं चासनी में एक तार आ रहा है चासनी हमारा तयार है अजब हमने जो अंगूर का juice त्यार करके रखा था उसी इसमें डालना है डालने से पहले हम इसे एक बड़ अच्छी तरह चला लेंगे क्योंकि कॉन फुलोर जो होता है वो नीचे जाके बैठ जाता है इसे हम दिरे दिरे डालते जाएंगे और एक हांसे चलाते रहेंगे परना इसमें गुठलिया पर जाएगी अब इसे हम लगातार चलाते रहेंगे यह बहुत जल्दी गारा होने लगता है इस टाइम में हमें फिलेम को बिल्कुल लो रखना है अब थोड़ी दिर में ही देखेंगे यह गारा होना शुरू हो गया है इसे हम लगातार चलाते रहेंगे मिठाई का कलर सुन्दर देखने के लिए इसमें हम गरीन फूट कलर एड़ करेंगे मेरे पास liquid फूट कलर था आपके पास powder फूट कलर या gel फूट कलर हो आप वो भी डाल सकते हैं इसे मिठाई का कलर बहुत सुन्दर बन जाता है इसे लागातार चलाते हुए अब हम देखेंगे ये अच्छा गाढ़ा हो गया है इसे स्टेज पर हम एक चमच देशी घी डालेंगे इसमें हम जैसे घी डालेंगे ये पेन को छोड़ना सुरू कर देगा अब देख रहे हैं ये पेन को छोड़ रहा है अभी इसमें हम एक चमच और घी एट करते हैं इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे अब आप देख सकते हैं यह अच्छी तरह कूख हो गया है ट्रांसपेरन्ट हो गया है इसमें अच्छी साइनिंग भी आ रही है इसे हम 2-4 सेकेंड चलाती है और पका लेंगे अब यह पूरी तरह पेन को छोड़ रहा है अब यह जमने के लिए तैयार है यहां हम गैस बंद कर देते हैं अब इसे हम उस पिलेट में डालेंगे जिसमें हम इसे सेट करेंगे जिसे मैंने पहले से तैयार करके रखा हुआ था अब इस मिश्रन को फैलाते हुए पिलेट में अच्छी तरह से सेट कर लेंगे अब इसे सेट होने के लिए एक गंटा के लिए हम छोड़ देते हैं एक गंटा बाद हम देखेंगे यह अच्छी तरह सेट हो गया है अब एक चाकू से इसे साइड को अलग कर लेते हैं उसके बाद इसके उपर एक बिलेट रखके इसे पलड देंगे ये बहुत असानी से निकल जाएगा आप देख सकते हैं ये देखने में ही कितना सुन्दर लग रहा है अब इसे हम कट कर लेते हैं अब इसे किसी भी सेफ में कट कर सकते हैं मैंने हैं बरफी का सेफ दिया है ये मिठाई बहुत ज्यादा टेश्टी लगता है खासकर ये बच्चों को बहुत ज्यादा पसंद होता है क्योंकि ये जेली की तरह लगता है और इसे बनाना बहुत आसान है और इससे बनाने में ज़्यादा चीजों की जरूरत नहीं पड़ती है बस तीन चीज से हम टेस्टी मिठाई को बना सकते हैं और ये फटापट बनकर त्यार हो जाता है तो आपको ये नई रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए वीडियो पसंद है तुसे लाइक और सियर करें और हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर ले साथ में बेल ऐकन को भी प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके तो मिलते हैं इसी तरह की एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू